नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बालों को झड़ने से रोके प्याज का रस, यह है आज का हमारा टॉपिक। बाल एक महिला के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं क्योंकि इनकी सहायता से वह खूबसूरत दिखती हैं और विभिन्न प्रकार की हेयर स्टाइल्स का प्रयोग कर सकती हैं। महिलाएं अपना ज़्यादातर समय अपने चेहरे के अनुरूप अपनी हेयर स्टाइल बनाने में बिताती हैं। अगर आप अपने बालों के झड़ने से परेशान हैं तो हम आपको बता रहे हैं कि प्याज की मदद से कैसे अपने बालों को बढ़ा सकते हैं और झड़ने से रोक सकते हैं, चाहे महिला हो या पुरुष हों। जब आपके बाल आपके सिर से ज़्यादा आपके फर्श और आपकी कंघी पर मिलते हैं तो ये काफ़ी अजीब क्षण होता है। क्या आपने यह कभी सोचा है कि अगर बालों की यह समस्या कुछ साल और चली तो क्या होगा? अतः बालों को झड़ने से रोकने का यही सही समय है। जब भी आप जान जाएं तब से रोकने पर लग जाएं। बालों को बचाने के लिए विकल्प के रूप में आप प्याज का भी प्रयोग कर सकते हैं। प्याज बालों को झड़ने से बचाने का एक प्राकृतिक स्रोत है। प्याज के नियमित एवं अधिक इस्तेमाल से आपके बालों में जान आएगी और वो भी और मजबूत होंगे। प्याज की गंध आपको विचलित अवश्य कर सकती है, पर अगर आप अपने बालों को झड़ने से रोकना चाहते हैं तो यह आपके लिए काफ़ी बेहतर विकल्प है। इसके इस्तेमाल से आपको उन हेयर स्पा या सलून जैसा कोई ज़्यादा खर्च नहीं करना पड़ेगा जो करिश्माई रूप से बाल बढ़ाने एवं बाल झड़ने से रोकने का दावा करते हैं, पर हकीकत में ऐसा नहीं होता है। आज ही प्याज के रस के फ़ायदों को अपनाइए जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और प्याज के औषधीय गुण ये आपको बालों को काफ़ी हद तक झड़ने से बचा लेता है। बालों की बढ़त के लिए प्याज प्याज सल्फर से युक्त होता है जो आपके सिर में बालों की बढ़त में काफ़ी सहायता करता है। प्याज में कई खनिज पदार्थ होते हैं जो रक्त का संचार करने में काफ़ी सहायता करते हैं और बालों के फॉलिकल्स को पर्याप्त मात्रा में पोषण प्रदान करते हैं। प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो सिर की त्वचा के संक्रमण को ठीक करने में आपकी सहायता करते हैं। यह बालों के झड़ने के मुख्य कारणों में से एक होते हैं। प्याज में कैटालेस नामक एंजाइम होता है। प्याज में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा भी बहुत होती है जो आपके बालों को समय से पहले सफ़ेद होने से बचाती है। प्याज बालों के झड़ने पर नियंत्रण करता है तथा डैंड्रफ, फंगल संक्रमण एवं खमीर के संक्रमण से भी आपको बचा कर रखता है। प्याज का रस बालों की मजबूती में वृद्धि करने का कार्य करता है और इन्हें पतला होने और टूटने से रोकता है। आप रोज़ाना अपने सिर की त्वचा में प्याज के रस का प्रयोग करके अपने बालों के घनत्व में काफ़ी मात्रा में वृद्धि कर सकते हैं। बालों को झड़ने से रोकने के लिए बालों पर प्याज के प्रयोग का सबसे बेहतरीन तरीका प्याज का रस के रूप में प्रयोग करना है। प्याज के रस के फायदे तीन से पाँच प्याज छीलें और उन्हें अच्छे से पीस लें। इस पेस्ट को अपने हाथों से निचोड़कर इसका रस निकाल लें। अब इस रस को अपने सिर पर तथा बालों पर लगाएं। इस रस को सिर पर आधे घंटे तक रहने दें एवं हल्के शैम्पू का प्रयोग करके इसके बाद इसे धो लें। हफ्ते में तीन बार इस पद्धति का इस्तेमाल करने से मनचाहे परिणाम की प्राप्ति होगी, यानी कि आपके बाल हेल्दी हो जाएंगे, टूटेंगे नहीं। तुरंत अच्छे परिणाम पाने की आशा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि प्राकृतिक उपचारों में काफ़ी समय लगता है, जो कि हम आपको बताते आए हैं पिछले भी एपिसोड्स में। लाल प्याज का प्रयोग आप गंजेपन को रोकने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपको बाल झड़ने की समस्या के साथ साथ गंजेपन की समस्या भी परेशान कर रही है तो लाल प्याज बहुत फायदेमंद होता है। आपने देखा होगा कि कई लोग झड़ते बालों से इस कदर परेशान हो जाते हैं कि अंत में किसी भी तरह का बालों का उपचार प्रयोग करना ही बंद कर देते हैं। अत्यधिक झड़ते बालों का अंतिम परिणाम गंजेपन के रूप में सामने आता है, जो पुरुषों में अधिक दिखाई देता है। कई बार यह समस्या वंशानुगत भी होती है। अगर आपके बाल तेज़ी से झड़ते हैं और सिर की त्वचा कुछ खास जगहों पर खाली होती जा रही है तो लाल रंग के छोटे-छोटे प्याज का रस बहुत लाभकारी होता है। इन छोटे-छोटे लाल प्याज या सलोट को कद्दूकस करके इसका रस अलग कर लें। इसे बालों के जड़ों और गंजेपन वाली जगह पर लगाकर रखें। इसे एक घंटे लगे रहने दें और इस प्रयोग को हर दूसरे दिन करें। सिर पर नए बाल उगाने का यह सबसे सरल प्रयोग है। दोबारा से बालों को उगाएगा प्याज का रस एवं शहद का उपचार। जी हाँ, एक कटोरी में दो चम्मच शहद लें और इसमें एक चौथाई कप प्याज का रस डाल लें। इन दोनों को अच्छे से मिलाएं एवं सिर पर मसाज करते हुए धीरे-धीरे लगाएं। बेहतरीन परिणामों के लिए इस प्रक्रिया का प्रयोग हफ्ते में आप तीन बार कर सकते हैं। इससे आपके नए बाल उगने स्टार्ट हो जाएंगे। प्याज का रस एवं रम का मिश्रण आपके बालों के लिए बेहद फायदेमंद होता है। यह विधि उन लोगों के लिए है जो प्याज की गंध को सहन नहीं कर पाते पर उसका प्रयोग करना चाहते हैं। प्याज को कुछ टुकड़ों में काटें और उन्हें एक कप रम में डाल दें। इसे सारी रात रहने दें और अगली सुबह रम के कप से प्याज निकाल लें और बचे हुए रस द्वारा सिर पर मसाज करें। आप बालों को धोने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज के रस से बढ़ाइए आप बालों की लंबाई। जी हाँ, प्याज के औषधीय गुण दो से तीन प्याज लें और उनके छिलके निकालकर उन्हें पीसकर उनका रस निकाल लें। रस को अलग करके उसमें एक चम्मच नारियल का ऑयल मिलाएँ और एक चम्मच जैतून ऑयल मिलाएँ। इन तीनों को अच्छे से मिलाएँ और सिर को बचाते हुए इस मिश्रण को अपने बालों पर लगाएँ। इसे दो घंटे तक छोड़ दें और फिर सिर को एक हल्के शैम्पू से धो लें। अगर आप प्याज की गंध बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं तो बालों को आखिरी बार धोने के लिए नींबू के कंडीशनर का प्रयोग करें। इसके लिए आधे नींबू को एक गिलास पानी में निचोड़ लें, इसका सिर पर प्रयोग करें और प्याज के गंध से छुटकारा पा सकते हैं आप इस तरीके से, और आपके बाल भी हेल्दी हो जाएँगे। अपने खान पान में प्याज को शामिल ज़रूर करें अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल हेल्दी और मजबूत हों, टूटे नहीं तो। कच्चे प्याज का सेवन न सिर्फ आपके स्वास्थ्य बल्कि आपके बालों की प्रभावी बढ़त के लिए भी अच्छा होता है, काफ़ी लाभदायक साबित होता है। प्याज को अपने रोज़ाना के खान पान और सलाद में शामिल करना चाहिए आपको। इससे आपके बालों को काफ़ी मजबूती और स्वास्थ्य प्राप्त होगा। पर इस तरह प्याज का सेवन करने से आपको फ़ायदा ज़रा देर से मिलेगा। इसके मुकाबले अगर आप प्याज के रस का प्रयोग अपने सिर की त्वचा पर करते हैं तो इससे आपको अपेक्षाकृत तीव्र गति से लाभ मिलता है। इसके अलावा प्याज और पानी का प्रयोग, जी हाँ, प्याज और पानी का मिश्रण आपके बालों को झड़ने से रोकता है तथा बालों के घनत्व में भी काफ़ी वृद्धि करता है। एक प्याज लें तथा इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। प्याज के चार से पाँच कटे हुए टुकड़ों को एक लीटर पानी में डालें तथा इन्हें करीब दस मिनट तक उबाल लें। इसके बाद इस मिश्रण को ठंडा होने दें और फिर इसे छान लें। इस प्याज युक्त पानी का प्रयोग शैम्पू से अपने बालों को धोने के बाद दोबारा धोने के लिए करें। अगर आप प्याज की तेज गंध को सहने में सक्षम हैं तो इसके बाद उसी दिन अपने बालों को पानी से न धोएँ। आप अगले दिन अपने बालों को पानी और किसी समय शैम्पू की मदद से धो सकते हैं। अगर आपने बालों को धो लेने के बाद भी आपको बालों से प्याज की महक आ रही है, ऐसा फील होता है, तो बालों को अंतिम बार धोने के लिए नींबू के एक कंडीशनर का प्रयोग करें, क्योंकि नींबू इसको काट करके ख़त्म कर देता है। इसके लिए एक गिलास पानी में आधा नींबू निचोड़ कर डाल लीजिए। इस पानी से अपने बालों को धो लीजिए, प्याज की महक से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप प्याज के ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, रस का इस्तेमाल करते हैं, तो आप अपने बालों को मजबूत बना सकते हैं, टूटने से रोक सकते हैं। अगर आपके बाल गिर गए हैं तो उनको वापस ला सकते हैं। प्याज एक बेहद ही प्रभावशाली औषधि है, खास करके हेयर्स के लिए। तो दोस्तों, आप प्याज का प्रयोग करें और अपने बालों को हेल्दी रखें। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। लेकिन इसके साथ-साथ आपको एक बात का ख्याल ऑलवेज रखना चाहिए, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य जो है वो सबसे बेशकीमती धन है हमारे लिए। अगर हम स्वस्थ हैं तो दुनिया की हर एक चीज़ हमारे लिए खूबसूरत है। अगर हमारी बॉडी में कोई भी बीमारी घर कर जाती है, आ जाती है, तो हमारे लिए दुनिया की सारी चीज़ें बेकार हो जाती हैं। इसीलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्थ रखना ज़रूरी है। इसके लिए आप उचित मात्रा में पानी का सेवन ज़रूर करें और इसके अलावा अपनी डाइट को ऑलवेज बैलेंस्ड रखें। ये थी आज की हमारी जानकारी। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।